हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। Welcome back to my YouTube channel. Guys आज की इस वीडियो में हम ऐसा THAALPOSH बनाएंगे जो बिल्कुल बिगिनर्स है और पहली बार THAALPOSH बनाने जा रहे हैं तो उनके लिए बहुत ही आसानी से बनाया जा सकने वाला डिज़ाइन लाए हैं। सबसे पहले देखिए ऐसे करके हम धागे को घुमाएंगे और नोट लगा लेंगे। फिर देखिए ऐसे करके क्रोशिया को बाहर निकालेंगे। फिर यहाँ पे हम बनाएंगे चेन। यहाँ पे मैंने टोटल ट्वेंटी की चेन बना ली है। अगर आपको THAALPOSH स्टार्टिंग में थोड़ा और बड़ा बनाना है तो आप ट्वेंटी की चेन से थोड़ा सा बड़ा भी बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने चेन को रेडी कर लिया है और उसके बाद में देखिए ऐसे करके क्रोशिया से धागे को आगे करेंगे, दो चेन छोड़ देंगे और उसके बाद में हम यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक और बनाएंगे। ये देखिए ऐसे तीन डबल क्रोशिया हमने बना लिए हैं। अब यहाँ पे बनाएंगे हम देखिए एक की चेन, फिर एक यहाँ पे चेन छोड़ देंगे और फिर नेक्स्ट वाले में सेम ऐसे तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह यहाँ पे हम तीन डबल क्रोशिया वन चेन, तीन डबल क्रोशिया वन चेन बना लेंगे। और देखिए क्या जैसे कि आप सब देख ही रहे हैं कि मैंने बहुत ही आसानी से बनाया जा सकने वाला डिज़ाइन लिया है आज की इस वीडियो में और आप फटाफट इसको बना सकते हैं। इसमें बिल्कुल भी कोई भी मुश्किल मैंने आज की भी इस वीडियो में नहीं लिया है। इसी तरह गाइस ये हम लास्ट तक हम राउंड को कंप्लीट करेंगे, तीन डबल क्रोशिया वन चेन। यहाँ पे देखिए मैंने ये राउंड कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए हम यही तीन तीन डबल क्रोशिया दूसरी साइड बना लेंगे। सबसे पहले हम देखिए यहाँ पे हम बनाएंगे चेन एक और दो। ये पहले हमने एक एक चेन बनाई थी, लेकिन यहाँ कॉर्नर में हमें बनानी है दो की चेन। अब यहाँ पे हम बनाएंगे तीन डबल क्रोशिया। ये देखिए बिल्कुल सेंटर में आ चुका है ये दो और ये हो गए तीन डबल क्रोशिया। फिर हम यहाँ पे देखिए ऐसे करके दो की चेन फिर से बना लेंगे और अब तीन डबल क्रोशिया हम दूसरी साइड से बनाएंगे। पैटर्न हमारा सेम रहेगा, तीन डबल क्रोशिया वन चेन, तीन डबल क्रोशिया वन चेन। इस तरह ही हम यहाँ पे दूसरी साइड भी ये राउंड कंप्लीट करेंगे। ये देखिए तीन डबल क्रोशिया हमने बना लिया है। फिर वन चेन बना लेंगे। फिर नेक्स्ट वाली जो चेन थी उसमें हमें तीन डबल क्रोशिया फिर से बना लेंगे।
दो तीन, फिर वन चेन और फिर नेक्स्ट वाली जो चेन थी वहाँ पे फिर तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। इसी तरह यहाँ पे देखिएगा हमने ये राउंड कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए यहाँ पे जैसा ये हमने यहाँ पे बनाया था गाइस, अब यहाँ पे देखिए इस कॉर्नर में हमें बनाना होगा क्योंकि हमने पहले नहीं बनाया था ये। फिर से यहाँ पे देखिए हम दो की चेन बना लेंगे, एक दो, और जहाँ कॉर्नर पे हम यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक दो तीन। फिर से हम यहाँ पे बनाएंगे दो की चेन और यहाँ पे देखिए इसको हम यहाँ पे लॉक कर देंगे। इसी के साथ यहाँ पे ये राउंड हमारा कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पे बनाएंगे हम सेकंड राउंड। सेकंड राउंड के लिए पहले हमने यहाँ पे चेन बना लेंगे, एक दो, फिर यहाँ पे हम दो डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए यहीं पे हमें दो डबल क्रोशिया और बना सकते हैं, चाहे तो हम दूसरी साइड आते हुए भी बना लेंगे। देखिए मैंने इसकी वीडियो में आपको बहुत ही इजी वाला भी बताया है, तो इसीलिए हम यहीं पे पहले तीन डबल क्रोशिया बना लेते हैं, फिर वन चेन बनाएंगे, फिर नेक्स्ट वाले में सेम हम तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए, और इसी तरह ये लास्ट तक हम यहीं पे राउंड कंप्लीट करेंगे। फिर वन चेन बना लेंगे, फिर तीन का डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए इसी तरह यहाँ पे हम ये पूरा राउंड लास्ट तक कंप्लीट करेंगे, तीन तीन डबल क्रोशिया और वन चेन, यहाँ तक हम कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिएगा यहाँ पर हमने कंप्लीट कर लिया है। ये है हमारे जो कॉर्नर पे गाइस तीन डबल क्रोशिया ऐसे बनाए थे। अब इसके दोनों साइड हमें तीन तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं, तो इसकी वजह से यहीं पे देखिएगा दो बार तीन तीन डबल क्रोशिया हमारा आ जाएगा। पहले हम यहाँ पर चेन बना लिए दो की और तीन डबल क्रोशिया वहीं पे हम बना लेंगे। ये देखिए तीन डबल क्रोशिया हमने यहीं पे बना लिया है, जहाँ पे हमने पहले तीन डबल क्रोशिया बनाए थे। फिर एक की चेन बनाएंगे, फिर उसकी दूसरी साइड फिर तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। इस तरह जो एक डबल तीन डबल क्रोशिया थे उसके दोनों साइड एक एक बार तीन तीन डबल क्रोशिया बन जाएंगे। ये देखिए इसके दोनों साइड एक एक बन चुका है। फिर यहाँ पे बना लेंगे हम, फिर यहाँ पे हम बनाएंगे दो की चेन, एक दो, और फिर तीन यहाँ पे डबल क्रोशिया फिर से बना लेंगे।
ये देखिए तीन डबल क्रोशिया वहाँ बना के हम ये पूरा राउंड लास्ट तक कंप्लीट करेंगे। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हमने इस तरह दो दो राउंड दोनों साइड हमारे हो चुके हैं। एक पे हमने दोनों साइड एक एक बार तीन तीन डबल क्रोशिया बनाए हैं। और इधर भी सेम ऐसे ही करेंगे हम। यहाँ पे पहले हम यहाँ पे चेन बना लेते हैं और फिर यहाँ पे तीन हम यहाँ पे डबल क्रोशिया बना लेंगे। तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर हम यहाँ पे बना लेंगे दो की चेन, एक दो, और यहीं पे तीन डबल क्रोशिया और बनाएंगे जैसे कि हमने दूसरी साइड बनाया था। फिर एक की चेन बनाएंगे, फिर दूसरी साइड हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए अब इस पॉइंट पे जाके हमारा ये दूसरा राउंड भी ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पे बनाएंगे हम दो की चेन और देखिए इसको यहाँ पे हम लॉक कर देंगे। और यहाँ पे देखिए गाइस हमारा ये सेकंड राउंड कंप्लीट हो चुका है। अब हम बनाएंगे थर्ड राउंड। थर्ड राउंड भी सेम रहेगा। पहले हम यहाँ पे बनाएंगे एक चेन और फिर बनाएंगे दो डबल क्रोशिया। ये देखिए फिर से एक की चेन बनाएंगे और फिर से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। सिर्फ हमें दो की चेन ऊपर की साइड ही बनाना है, जहाँ हमने एक एक फंदा इंक्रीज़ करेंगे, तीन तीन फंदे इंक्रीज़ करेंगे हम लोग। ये देखिए गाइस फिर हम दूसरी साइड आ चुके हैं। एक में हमने वहीं पर तीन तीन दो बार बना लिए हैं और फिर एक की चेन बनाएंगे और बीच में तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। सिर्फ हमने जहाँ पे तीन तीन के दो बार फंदे डाले हैं उसी को हमें कंटिन्यू रखना है, बाकी सब में एक चेन और तीन तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। जहाँ पे हमने दो बार तीन तीन डबल क्रोशिया बनाए हैं सिर्फ वहीं पे हमें दो की चेन बनानी होगी। ये देखिए इसी तरह, और इसी तरह गाइस जितना बड़ा आपको THAALPOSH चाहिए या कोई टेबल क्लॉथ आपको बनाना है आप बना सकते हैं और पूरा THAALPOSH आप इसी पैटर्न को यूज़ करके बना सकते हैं। ये देखिए ये कॉर्नर ऐसे ही बनता जाएगा लास्ट तक, यहीं पे एक एक फंदा इंक्रीज़ होता जाएगा और अपने आप ही ये THAALPOSH अपने पैटर्न में अपनी शेप में आता जाएगा। देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे इतना हमने THAALPOSH बनाया है। ये देखिए आप ये देख सकते हैं कि जो हमने तीन तीन दो बार एक ही जगह पे फंदे बनाए थे वो देखिए कंटिन्यू ऐसे ही बन रहे हैं। अब यहाँ पे हमने बना लिया सिंगल क्रोशिया।
सिंगल क्रोशिया गाइस बनाना बहुत ही आसान है। और अब यहाँ पे लास्ट हम देखिए बनाएंगे दो की चेन और यहाँ पे हमें आठ आठ डबल क्रोशिया एक ही जगह बनाना है। ये आठ जगह आठ बार हमने यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बना लेंगे और उसके बाद में हम बनाएंगे देखिए एक सिंगल क्रोशिया। यहाँ पे देखिए दो हम स्किप कर देंगे और यहाँ पे हम बना देंगे एक सिंगल क्रोशिया। फिर हम दो स्किप करेंगे और यहाँ पे हम बना लेंगे एक डबल क्रोशिया और टोटल आठ डबल क्रोशिया हमें इसी पॉइंट से बना लेने होंगे। सेम इसी तरह ये पैटर्न हमारा कंप्लीट करेंगे। ये पूरी लेस को हम ऐसे ही रेडी कर लेंगे। I hope guys you all like my video. Please comment करके ज़रूर बताएं कि आप सबको ये डिज़ाइन कैसा लगा है। देखिए गाइस यहाँ पे हमारी लेस रेडी हो चुकी है। अब लास्ट में देखिए यहाँ पे ऐसे सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। फिर इसको हम यहाँ पे सीजर से कटिंग करेंगे धागे को और पीछे अच्छे से नोट लगा लेंगे। इसी तरह जितना बड़ा आपको THAALPOSH बनाने का पहले वो प्रिपेयर करें, उसके बाद ही आप ऐसे लेस बनाएं। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप सबको मेरा डिज़ाइन कैसा लगा है। बहुत ही आसानी से बनाया जा सकता डिज़ाइन था आज की इस वीडियो में। Thank you guys watching complete video.